जहिंद, वेलकम बैक टू विजयपत एजुकेशन पालंपुर आप सभी का एक वार फिर से विजयपत एजुकेशन के इस ओनलाइन प्लेटफोर्म पर स्वागत है तो टारगेट आर्मी अगनिवीर आपके लिए इंपोर्टेंट सेशन ये रहेगा अगनिवीर जीडी क्लर् पहली बार आपका एक्जाम रखा गया है आर्मी के द्वारा तो मैं आप सबके लिए आज एक जीके का प्रैक्टिस सेट लेके आया हूँ ये जीके के कोश्चन आपके आर्मी के अलावा हिमाचल पुलिस, पतवारी, जे ओए, बीएसफ, आईटीबीप, एससी, क्लेरिकल या अधर जो भी हमारे स्टेट या सेंटर ओल वन डे कंपिटिटिव एक्जाम रहते हैं उनके लिए ये हमारा सेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा वीडियो को मैं शुरू करने से पहले आपको बता दूँ वीडियो को एक वार अपने फेंट्स में शेयर कर दें क्योंकि लंबी हमारी क्लास ही चलने वाली है और to the point हम कोशन को हिट करेंगे कोमेंट में आप अपने आंसर देते चलें साथ साथ में और जितने भी स्टूडेंट हमारे साथ जुड़े हैं एक वार लाइक आप जरूर कर दें क्लास को स्टार्ट करते हैं आज के इस इंपोर्टेंट सेशन को जल्दी से कोमेंट आपको करना है आंसर पहला कोशन आपके पास दिया गया है भीम बेट का गुफा किस राजे में स्थित है चार ओप्षन है तेलंगाना करनाटक ओडिशा और मध्य परदेश तो भीम बेट का गुफा किस राजे में स्थित है तो ये हमारी स्थित कहां पर है मध्य परदेश में ये सिथ है भोपाल से ये 45 किलो मेटर जो है वो दूर है और मध्य परदेश में जो है ये सिथ है भीम बेट का गुफा तो जिनका भी आंसर option D आया है वो विल्कुल सही है अगला question है आपके पास सिंदु घाटी सभेता की लिपी कौन सी थी जल्दी से इस question का आप आंसर करें तमिल खडोस्ट की अग्यात या फिर ब्रह्मी कौन सी लिपी जो है वो सिंदु घाटी सभेता की लिपी थी जल्दी से आंसर करें बिल्कुल important question आप सभी के लिए और जो भी student हमारे साथ जुड़े हैं एक वार वीडियो को like आप जरूर कर दें क्योंकि important session आपका ये रहने वाला है लंबी class आपके लिए ये चलेगी जीके की और विशले कल हमने जो है वो आर्मी जीडी का एक complete practice set हमने discuss किया था तो वहाँ पर भी काफी अच्छा response जो है वो बच्चों का रहा था तो इस question का answer जिन्होंने option C इस question का answer दिया है वो विल्कुल सही है तो अग्यात सिंदू घाटी सभेता की जो लिपी थी वो क्या थी अग्यात थी मतलब हमें उसका पता ही नहीं था ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है तो right option कौन सा रहेगा? option C जो है वो इस question का बिल्कुल सही answer रहेगा अगला question है जल्दी से मोहन जोदलो का स्थानी नाम क्या था? तो मोहन जोदलो को अन्य किस नाम से भी जाना जाता है जल्दी से रेगिस्थान का टीला, नदी मुख भूमी का टीला, मृतकों का टीला या फिर जीवन का टीला तो important question है एक्जाम में पूछा जाने वाला प्रशन है और जो आपकी आर्मी की SK की बुक रहती है उसमें ये question discuss किया गया है मृतकों का टीला option C जो है वो इस question का बिल्कुल सही answer है रहेगा तो इसकी खोज जो है वो 1922 में राखलदास बेनर्जी के द्वारा जो है वो की गई थी अगला प्रशन मुहुन जोद्रो में सबसे बड़ा भवन कौन सा है जल्दी से question को हम हिट करेंगे मुहुन जोद्रो में सबसे बड़ा भवन कौन सा है विशाल, सनानागार, धान्यागार, स्तंभ होल या फिर दो मंजिला मकान तो ये आपको पता होना चाहिए कौन सा जो है वो सबसे बड़ा भवन था सबसे बड़ा भवन कौन सा है मोहनضडलो का सबसे बड़ा भवन कौन सा है? तो मोहनडलो का सबसे बड़ा भवन जो है वो कौन सा है? धान्यागार है ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है क्योंकि कुछ student ने answer यहाँ पर विशाल सनानागार दिया है नहीं, ये सबसे बड़ा भवन नहीं था बिशाल सनानागार मोहन जोद्रो में मिला था लेकिन ये सबसे बड़ा भवन नहीं था ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है ये सबसे बड़ा भवन नहीं था इसकी लंबाई में जो है वो कह था इसकी लंबाई जो है वो 45 मेटर तक लंबी थी और सनानागार की लंबाई थी टोटल 11 मीटर के आसपास इसलिए धान्यागार जो हैबू सबसे बड़ा भवन है लेकिन सनानागार मिला कहां पर है यह मिला है मोहन जोद्रों में अगला प्रशन विशान सनानागार ग्रेट बात कहां पर मिला है यह चीज़ आप यहां पर पिछले कोशन में मैं आपको यहां पर डिसकस किया विशाल सनानागार कहां पर मिला था आपको पता है मोहन जोद्रों में जो है यह आपको मिला था ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा अगला प्रशन है सिंदु घाटी के लोगों की एक महत्तपूरण रचना निमेलिकित में से किसकी मूर इसलिए ऑप्शन बी जिनों ना भी आंसर दिया है वो विल्कुल सही आंसर आपका रहेगा अगला प्रशन हिस्ट्री के कोशन अभी तक हमारे चले हैं प्राचीन भारत के सिंदु घाटी सब्यता का पतन नगर कौन सा है यानि कि बंदर कहा कौन सा था सिंदु घाटी सब् जल्दी से आप कोमेंट करके बताएं कि लोथल किस जिले में पढ़ता है और किस नदी के किनारे में पढ़ता है और किस नदी के किनारे में ये पढ़ता है जल्दी से अपना आंसर यहां पर कोमेंट करें अगले कोशन के ओपर आते हैं बेद सब्द का अर्थ क्या है चार है ज्यान बुद्धी मता कुशलता और शक्ति आपको पता होना चाहिए कौन सा इसका राइट अंसर रहेगा बेद शब्द का मतलव क्या होता है तो टोटल चार परकार के बेद थे और बेद शब्द का अर्थ क्या है ज्यान तो यानि की option A क्या रहेगा knowledge इसका बिल्कुल सही की आंसर यहां पर रहने वाला है अगला प्रशन आर्यों को एक जाती कहने वाला पहना European कौन सा था क्या कहा था किажा क्या है एक कास्ट है, क्या है एक जाती है, तो यह किस ने कहा था, Sir William Jones ने, H.H. Wilson ने, Max Müller ने, या फिर Journal Cunningham ने, किस ने कहा था, तो Max Müller ने जो है, यह कहा था, कि आरे क्या है, एक जन जाती है, एक जाती है, तो बिल्कुल सही आंसर, जिन्होंने option C इसका answer तिया है वो बिल्कुल right answer उनका रहेगा अगला प्रशन है भारती परतीक पर जो चिनित किया गया है लिखा गया है सत्य मेव जयते कहां से लिया गया है यह तो आपको पता ही होना चाहिए चार option दियेगे है रिगवेद मतस्य पुरान भगवद गीता या फिर ने भी अपना answer ABC से चूज किया है तो आपको यहां पर जादा मेहनत की त्यारी आपको यहां पर करनी पड़ेगी तो मुंड को उपनिशत से जो है वो सत्य मेव जयते जो है वो लिया है इसका मतलब क्या है इसका मतलब है सत्य की हमेशा बीजे होगी अगला प्रशन परसित जरूर करें और जो भी फ्रेंड्स हमारे नए आज इस क्लास के साथ जुड़े हैं सब्सक्राइब जरूर करें गायतरी मंतर कहां से लिया गया है यजुर बेद अथर्व बेद रिगवेद या साम बेद टोटल चार बेद आपके पास दिये गए है तो गायतरी मंतर जो है से लिया गया है रिगवेद के कौन से मंडल से तीसरे मंडल से लिया गया है जल्दी से आप अपना अंसर करें कि गायतरी मंतर किस भगवान को समर्पित किस बहुए समंधित आपना अंसर जरूर भी यहां पर बताएं अगला प्रेशन क्वेशन नमर्ट जल्दी से क्लास को एक और शेयर जरूर कर दें बुद्ध किस वन्ष से समंदित थे अभी क्वेशन की होड लगने वाली है हंडर कोशन हम जीके के यहां पर डिसक्स करने वाले हैं और आर्मी के लिए क्योंकि 17 अपरेल से आपका इक्जाम जो है वो स्टैट होने जा रहा है तो इसके लिए जो है वो जितने भी शिफ्ट आपकी रहेंगी वहां पर आपको यहां पर आज की से क्लास से कहीं न कहीं पर आपको कॉश्चन देखने को जरूर मिलेंगे तो समंद रखते थे तो बोध धरम के जो प्रवर्तक थे महात्मा बुद्ध वो जो थे वो कौन से वांच से समंदिते ओप्शन सी साक्य वांच से वो समंदिते यह थोड़ा सा अपलेवल का कोशन यहां पर डाला गया है अगला प्रशन है प्रत्थम बोध परिशद कहां पर आयोजित की गई थी विशाली कश्मीर राजग्रिह या फिर पाटली पुत्र कहां पर यह रखी गई थी प्रत्थम बोध परिशद कहां पर यह हुई थी तो यह आपको यहां पर बताना है प्रत्थम बोध परिशद कहां पर हुई थी तो चार ऑप्शन दिये गए हैं बुद्ध का अर्थ होता है ज्यान और आपसे पूछा गया है बुद्ध का अर्थ क्या है ज्यान प्रापती धरम प्रचारक प्रतिवाशाली या फिर शक्ति साली क्या इसका सही आंसर रहेगा तो बुद्ध का राइड आंसर क्या रहेगा बुद्ध का राइड आंसर है बु पीपल के ब्रिक्ष के नीचे जो है वो बुद्ध को ग्यान प्रापत हुआ था और बुद्ध का बच्पन का नाम किया था सिद्धार्थ था आपको पता होना चाहिए कौन से पेड़ कौन सा एक बोध ग्रंथ है बोध साहित्य है त्रिपीटिक उपनिशद अंग या फिर आरणक के कौन सा इसका राइट आंसर रहेगा तो बुद्ध के जो साहित्य थे वो क्या थे वो थे त्रिपीटिक थे और कौन सी भाशा में लिखे गए थे तो वो लिखे गए थे पाली भाशा त्रिपीटिक ऑप्शन ए इसका सही आंसर रहेगा तो जो भी स्टूडेंट हमारे साथ जुड़े हैं जिन्होंने आंसर ए दिया है वो बिलकुल सही आंसर यहां पर उनका रहेगा अगला प्रशन जल्दी से क्वेशन नमबर 16 हमारा चल पड़ा है धातू से बने सिक् फिर म१रे के काल कॉल yearगा अरश इसका सही आंसर रहेगा जल्दी से आप अंसर यहां पर वताएं कि धातू केinson कि थको पहले पर कहां पर मिले थे और उन्हें खोजा गया था तो पहली वार जो वो इन option के according जो आपका right answer रहेगा वो आएगा आपके पास बुद के काल में तो बुद के काल में जो है वो इन्हें ये प्रकट किये गए थे और ये जो थे वो जादा तरचांदी और तामबे के ही सिक्के थे और इन्हें जो है वो आहत सिक्के के नाम से या फिर पंच मार्क सिक्के के नाम से भी जो है वो जाना जाता था तो option सी बुद के काल में जो है ये इसका right answer रहेगा अगला question question number 17 question आपका चला है जीके का और यहां पर आप एक जीके की sheet आप बनाते चलें एक page ले लें वहां पर आपको लिखना है जीके का test number आज है आपका second test रहेगा जीके का और उसमें आपको क्या लिखना है उसमें आपको answer लिखते चलना है कि आपका first question क्या हुआ ठीक हुआ second question आपका ठीक हुआ third question क्या हुआ ठीक हुआ fourth question आपका गलत हुआ तो इस तरीके में बुल का समंद जीवन बुद के जीवन की किस घटना के साथ था तो बुद के जीवन में जो है वो बुद्ध के जीवन में एक बुल का समंद जो है वो बताया गया है डिफरेंट रिलेशन जो है वो बताया गया है कि बुल यानि की सांड का समंद जो है वो किस घटना से समंद रखता है तो वो धर्म में बुल का समंद बुद्ध के जीवन की किस घटना के साथ जुड़ा हुआ है तो बुद्ध के जीवन में जो है वो बड़े सारे जानवरों का जो है वो समंद बताया गया है जैसे सांड का जो समंद है यानि की बुल का समंद जो है वो किस से बताया गया है उनके जनम से बताया गया है घोडे का समंद जो है वो ग्रिह त्याग से बताया गया है उसके बाद पीपल का समंद जो है वो ग्यान से बताया गया है और स्टूप का समंद जो है वो उनकी मृत आंसर रहेगा आपको बोला गया है बुद्ध, धम और संग मिलकर क्या कहलाते हैं तो बुद्ध के ये क्या है त्री रतन हैं, त्री वर्ग हैं, त्री सर्ग हैं या फिर त्री मूर्ती हैं तो बुद्ध, धम, संग जो हैं ये बुद्ध के जो हैं वो क्या कहलाते हैं त्री र रतन कहला आते हैं तीन रतनों का स्मूव है यानि कि बुद्ध धम और संग तो ऑप्शन ए जिनका भी है वो बिलकुल सही आंसर उनका यहां पर रहेगा अगला प्रशन जल्दी से इच्छा सब कस्टों का कारण है इसका प्रचार करने वाला धरम कौन सा है यह बाग किस ने क सीरीज मैं आपके लिए यहां पर लेके आया हूं जल्दी से इस कोशन का आप आंसर करें इच्छा सब कस्टों का कारण है यह किस ने कहा था तो यह कहा था वो धरम ने ऑप्शन ए इसका क्या रहेगा बिलकुल सही आंसर रहेगा अगला कोशन जल्दी से आंसर आप बताए महाबीर कौन थे इंटरस्टिंग क्वेशन है और यहां पर बच्चे जो है वो पजल हो जाते हैं कई बार 21 आ है 22 23 24 कौन सा इसका तीर्थ का रहेगा यह महाबीर कौन से नंबर के तीर्थ कर थे 21 थे 22 23 या फिर 24 तो कौन से नंबर के थे महाबीर जो थे यह 24 में तीर्थ कर तो यह भी कई बार पूछ लिया जाता है तो पार्शवनाथ जो थे ये इसके क्या थे 23 में तीर्थ करते ये आपको पता होना चाहिए अगला कोशन है भारत में जैन धरम का संस्थापक किसे माना जाता है बड़ा इंट्रेस्टिंग कोशन कोशन नमबर 21 हमारा चला है भारत म जैन धरम का संस्थापक किसे माना जाता है गोतम को महावीर को चंदर गुप्त को या फिर अशोक को जल्दी से अपना आंसर कोमेंट करें जैन धरम का संस्थापक किसे कहते हैं तो यहाँ पर महावीर को क्या कहा जाता है जैन धरम का संस्थापक कहा जाता है option B जिनका भी ह और जल्दी से अपना आइक अंसर आप बताएं किmeन्ट करें,C आजाता है यही कोशन मैंने आपसे कोमेंट करने के लिए बोला और देखिए आपका 22 कोशन जो है वो यही यहां पर निकल के आया जैन धरम का पहला तीर्थकर कौन सा था पार्शबनाथ महावीर स्वामी रिश्वदेव या फिर आजितनाथ तो क्या उनका सही आंसर यहां प अगला प्रशन जैन साहित्य को क्या कहते हैं तो जैन साहित्य को क्या कहा जाता है त्रिपिटिक बेद आरे सूतर या फिर अंग जैन साहित्य को क्या कहते हैं जल्दी से अपना आंसर आप करें अगर मैं बोथ साहित्य की बात करूं तो उसे कहा जाता था त्रिपिटिक वै अगला question है प्राचीन भारत का परसिद शाशक कौन सा था जिसने अपने जीवन के अंतिम दिनों में जैन धरम अपनाया था most important question है history का ये प्राचीन भारत का वो कौन सा शाशक था जब उसकी मृत्य होने वाली थी जीवन के अंतिम दिन उसके चले थे तो उसने अपना धरम जैन धरम को अपना लिया था तो वो कौन सा था वो शाशक था चंदर गुप्त काफी महान शाशक रहा था प्राचीन भारत मे option C चंदर गुप्त क्या है ये बिलकुल सही आंसर रहेगा अगला प्रशन है उस राजे का नाम बताईए ये भी important question है question number 25 most important है उस राजे का नाम बताईए जिसने पहली वार युद में हाथियों का इस्तेमाल किया था important question रहेगा कोशल मगद चंपा या फिर अवंती कौन सा दो कौन सा राजे था मघद राजे था मघद राजे option B मघद राजे न क्या किया था पहली वार युद के लिए हाथियों का उप्योग जो है वो किया अगला question जल्दी से अपना answer यहां पर आप comment करें प्राछीन काल में कौन सी भाषन वहाशा अपयोगमें ली जाता थी संसकृत भाषा की क्या चाहता था अगला most important और यह तो अगर आप history से अगर आप कुछ knowledge लेना चाहते हैं तो starting ही यहीं इस question से होती है Herodotus को क्या माना जाता है क्या माना जाता है जल्दी से अपना answer comment करें यह question आपका गलत नहीं होना चाहिए इतिहास का जनक भुगोल का जनक राजनीतिक सास्त्र का जनक या फिर दर्शन सास्त्र का जनक अगर आप history में हलका सा भी अगर इंटरस्ट रखते हैं तो यह question आपके गलत नहीं होना चाहिए यह सारे के सारे students का answer बिल्कुल सही होना चाहिए इतिहास का जनक history के founder किसे कहा जाता है तो option A के रहेगा बिल्कुल सही answer रहेगा अगला most important question महा भाश्य लिखा गया था किसने लिखा था गारगी ने मनू ने बान ने या फिर पतंजली ने महा भाश्य के रचनाकार कौन थे जल्दी से अपना answer यहाँ पर बताएं गारगी मनू बान या फिर पतंजली जल्दी से अपना answer यहाँ पर comment करें हमारे साथ share करें क्योंकि महा भाश्य रिखा था किसने महारिशी पतंजली ने और योग के जनक भी किसे कहा जाता है महारिशी पतंजली को ही माना जाता है तो option D जिनका सही है वो बिल्कुल यहाँ पर सही जा रहे है अगला question जल्दी से 29th question रहेग समझाने के लिए क्योंकि मैं important fact को भी आपके साथ share कर रहा था आज थोड़ी सी fast series जो है मूँ आपके लिए यहाँ पर रखूंगा युनानियों को भारत से बाहर किसने निकाला था कौन सा वो शाशक था चंदरगुप्त मोरे था चंदरगुप्त विक्रामा देते था अश बिल्कुल सही आंसर अपने यहां पर जा रहे हैं एक वार अपना score जो है वो कमेंट कर दें कि अभी तक यह जो 30 कोशन हमारा चला है 30 कोशन में अभी तक आपके जीके के कितने कोशन जो है वो बिल्कुल सही हो चुके है टोटल 100 कोशन की series हमारी रहेगी और लगबग आपक अपने अंतिम दिन गोजा रहे थे चंदरगुप्त मोर्यन है तो option D श्रबन बेल गेला में जो है वो इन्होंने यहां पर अपने अंतिम दिन गोजा रहे थे मैसूर में यह पढ़ता है मैसूर में यह पढ़ता है श्रबन बेल गोला जो है वो मैसूर में पढ़ता है यहां पर जो है बो इन्होंने अपने क्या किये थे, अंतिम दीन जो है बो गुजारे थे, अगला प्रशन है, most important question, चंदरगुप्त मोरे का बेटा कौन था, बिन्दु सार था, चंदरगुप्त दितिय था, अशोक था और भी बिसार था, ये question आपके static GKK, basically रहते हैं, क्यूंकि fix question ह आपके exam में पूछे जाते हैं चंदर गुप्त मूर्य का बेटा कौन था बिंदु सार था option A जिन्होंने भी आंसर option A दिया है वो बिल्कुल सही आंसर यहां पर जारे है question number 32 रहेगा बिंदु सार का पुत्र कौन था तो दीखी चंदर गुप्त का बेटा कौन था बिंदु सार थे आपको यहां पर बता दिया हब आगे पूछा है बिंदु सार का बेटा कौन था तो बिंदु सार का बेटा कौन सा था तो बिंदु सार का बेटा था सम्राट अशोक जिसको हम जानते हैं option A जो है इस question का बिल्कुल सही यह answer रहेगा रिपीटिड कोईशन है अशोक जो है वो मोरे राजवंस का काफी महान शाशक जो हुआ था और यह बिंदु सार का क्या था पुतर था और चंदर गुप्त मोरे का क्या हुआ यह पोता हुआ अगला question बिंदु सार के शाशक के दोरान अशांती कहां पर क्यां पर तक्षिला क्योंकि यहां पर एक बिंद्रोह हुआ था उसके कारण जो है वो यहां पर अशांती फैल गई थी अगला question निमलेकित में से वे कौन सा वे व्यक्ति को न है जिसका नाम देवा नाम प्रियदर्शनी था यह भी रिपीटिड कोशन आपके एक्जाम में पूछा जाता है देवा नाम प्रिय दर्शनी के नाम से किसे जाना जाता है तो राजा अशोक को समराट अशोक को जो है वो किसके नाम से जानते हैं हम देवा नाम प्रिय दर्शनी के नाम से जानते हैं तो option A जो है वो इस question का बिलकुल सही answer रहेगा अगला प्रशन इंडी का पुस्तक किसके दौरा लिखी गई है अभी हमारे सिर्फ 35 कोशन चले हैं टोटल 100 कोशन की सीरीज हमारी रहेगी जादा हमारी जानकारी के लिए टेस्स सीरीज आप पर चेस कर सकते हैं www.vjpatheducation.com के ओपर जाकर इंडी का पुस्तक किसने लिखी थी ये कोशन भी आपके एक्जाम में पूछा जाता है किसने लिखी थी जल्दी से आप बताएं ओप्शन ए जो है वो आई तिसंग है फिर मैकस्तनीज है फायान है हैंसंग है कौन सा राइट आंसर आपका रहेगा तो ये लिखी किसके गई थी मैकस्तनीज के दौरा ये बुक इंडी का जो है वो लिखी गई थी अगला कोशन है अशोक ने किस बोध भिक्षुत से प्रभावित होकर बोध धरम अपनाया था तो ये आपको पता होना चाहिए पहरे हमने जयन धरम अपनायाने की बात की अब अशोक ने क्या अपना लिया था बोध धरम अपना लिया था अब अशोक को मिला था एक बोध साधू और उनी के बातों से प्रभावित होकर उन्होंने अपना धरम क्या अपना लिया बोध धरम अपना लिया option B जिन्होंने भी आंसर दिया है वो बिल्कुल सही आंसर उनका रहेगा अगला question है सूफी आदेशों को किस नाम से जाना गया था थोड़ा सा अपलेबल को question डाला गया है चिस्ती ओलिया सिलसिला या फिर सुक्रबल्दी तो किस नाम से जानते थे सूफी आदेश जो सूफी आदेश थे उनका अन्य नाम क्या था उनका अन्य नाम क्या था सिलसिला option C जो है वो इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा अगला most important question अमीर खुसरों एक संगीत एक संगीत तग्य था और इसके साथ-साथ और क्या था क्या वो सूफी संत था फार्सी और हिंदी का लेखक और विज्यान था इतिहासकार था या फिर यह सभी में निपून था तो कौन सा इसका right answer रहेगा जल्दी से आप comment करें अमीर खुसरो जो है वो एक फार्सी और हिंदी का एक लेकक भी था, सूफी संत भी था, इतिहासकार भी था, इसलिए option D जो है वो इस question का क्या रहेगा, right answer, option D जिन्होंने भी answer दिया है, वो बिल्कुल सही answer उनका रहेगा, तो जो भी student हमारे साथ जुड़े हैं, एक और वीड को रहीम खाना को, अमीर खुसरो को, या फिर मलिक महमद जाईसी को, जल्दी से अपना answer आप यहां पर comment करें, तोताई हिंद के नाम की उपाधी किसको मिली थी, option C, अमीर खुसरो को जो है, वो क्या कहा जाता था, तोताई हिंद के नाम से जाना जाता था, और जल्दी से ए अपनी कविताई सुनाते थे, और इनको जो है, वो सितार और तबले का जो है, वो अविशकारक भी माना जाता है, यह चीज़ भी आप धिहान रखें, अमीर खुसरो को जो है, वो तबले और सितार का अविशकारक माना जाता है, तो जिन्होंने भी answer यहां पर अल्लाउदी खिलजी दिया है, अल्लाउदीन खिलजी के दरवार में यह कभी थे, वो विल्कुल सही answer रहेगा, अगला question है, हमपी के समारक के समुह का निर्वान किसने किया था, तो हमपी में जो है, वो कुछ समारक हैं, और आपको पता होना चाहिए कि हमपी का चित्र, जो है वो नए क currency में 50 रुपे के नोट के पीछे जो हमपी का चित्र दिया गया है, हमपी के समारक का समुह का निर्मान किसके दौरा किया था, तो option A, हरी हर बुक्का है, फिर उसके बाद आपके पास उड़ाइन और शिशुनाग है, दे बर्मन बैने है, मारा वरन और सिर मारा है, तो option A, ह प्रिके की क्लास यहाँ पर आपके लिए रहेगी, अगला कोईशन 41 कोईशन आपके लिए है, ताली कोटा की परसिद लड़ाई कब हुई थी, 1565 में, 1575 में, 1585 में, 1570 में, ताली कोटा की लड़ाई, परसिद लड़ाई किस वर्ष हुई थी, तो option A, 1565 में जो है वो, यहा पर ताली कोटा का परसिद युद जो है, वो हुआ था, अगला प्रशन जल्दी से दिल्ली की जाम मस्जिद किस सदी में बनाई गई थी, जातर कोईशन आप से पूछा जाता है, जाम मस्जिद कहां पर है, यहाँ पर थोड़ा सा एक एडवांस लेवल का कोईशन फिर से आपके लिए यहाँ पर मैंने डाला है, किस सदी में बनाई गई थी, पंदरा, सौला, सतरा या अठ्रा, कौन सी सदी में यह बनी थी, तो जाम मस्जिद बनी थी, सतार मी, सताबदी में ऑप्शन सी, जिनका भी राइट अंसर है, यहाँ पर वो अगले कोईशन को जल्दी स यहाँ पर हिट करें, ताज महल के बास्तुकार कौन है, एक शीट आपको लेनी है, वहाँ पर आपको अपने आंसर, कोईशन नंबर के साथ आंसर आपको टिक करते चलना है, लास्ट में चेक करना है कि हंडर में से कितने कोईशन जो हैं वो आपके बिलकुल सही यहाँ पर जाते हैं, ताज महल के बास्तुकार कौन थे, जल्दी से उस्ताद एहमद लाहोरी, नॉर्मन फोरेस्टर, हैंरी इरविन या फिर उस्ताद घनी उतबुदीन, कौन सा इसका राइट आंसर रहेगा, तो ताज महल का निर्मान जो है, वो साजहा ने अपनी पतनी मुमताज क याद में जो है, वो करवाया था, और इसके बास्तुकार, इसका डिजाइन रखा था, ये रखा था, उस्ताद एहमद लाहोरी के दौरा, तो ऑप्शन ए, जिन्होंने भी आंसर दिया है, वो बिल्कुल सही है, और ताज महल जो है ये आगरा, आगरा में स्थित है, और कहा पर ये स्थित है, दिल्ली में या फिर यूपी में, तो ज्यादतर बच्चे कई बार क्या करते हैं, दिल्ली को टिक कर देते हैं, लेकिन ध्यान में रखना ताज महल दिल्ली में नहीं है, ताज महल आगरा में है, और आगरा कहां पर पढ़ता है, दिल्ली में पढ़ता है, यही चीज़ आप यहां पर ध्यान रखें अगला प्रशन लाल के लिए का निर्मान किसके द्वारा कराए गया था ही माईयू अकवर शाह जहां या फिर औरंजेव यह आपको पता होना चाहिए क्यूंकि यह हमारे स्टाटिक जीके के भी कोशन यहां पर रहते हैं हिस्ट्री ट्रस्वाइं है फिक्स कोश्चन है रिपीट इड कोश्चन है लाल किले का निर्मान जो हमारा दिल्ली में है किसने करवाया था इसका निर्मान भी कि-सके द्वारा किया गया किए है अगला प्रशन है आहां के पास ताजमहल के बास्थुकार कौन थे तो यह तो हमारा क् Newman रिपीट हुआ है उस्ताद एहमद लाहोरी यह आपको पता है option A अगला question 46 question की बात करते हैं निमेलिखित में से किस मुगल शाशक ने संगीत और नरित्य पर प्रतिवंद लगाया था ऐसा कौन सा मुगल शाशक था देखी ध्यान से देखी मुगल शाशक की बात कीर्ट कर रह प्रतिवंद लगा दिया तो वो कौन सा था वो था औरंग जेव option C इसका क्या रहेगा बिलकुल सही आंसर है रहेगा अगला question भारत में बीवी का मकवरा कहां पर स्थित है फतेपुर सीक्री औरंगाबाद हैदराबाद या फिर जोनपुर 47th question हमारा ये जीके का चला है एक आई थिंग शायद आपका औरंगाबाद एक एयारो भी आपका रहता है अगला question है आपके पास किस भारती राजे पर कबजा करने के लिए राज अपहरण नीती को नहीं अपनाया गया था तो ऐसा कौन सा भारती है किस भारती राजे पर मतलब कि पुराने टाइम में क्या क किया गया था कि राज अपहरण नीती को नहीं अपनाया गया था किसके लिए ताकि किसी भारती राजे पर कबजा किया जा सके किस भारती राजे पर कबजा करने के लिए यह अपनीती नहीं अपनाई गया थी सतारा नागपुर जहांसी या फिर पंजाब कौन सी ऐसा यह थ दूसरा आंगल सिख्यूद 1848-1849 के बीच हुआ था और एक सिख्यूद था आंगल सिख्यूद था इसमें जो है वह राज्य अपहरण नीती के अकोडिंग पंजाब पर कबजा नहीं किया गया था यह चीज आपको ध्यान में रखना है पंजाब पर कबजा नहीं किया गया था तो राइट आंसर क्या रहेगा इसका ऑप्शन डी पंजाब इसका राइट आंसर रहेगा अगला प्रशन है टेलिग्राफ लाइन सबसे पहल यह लगबग जितने भी हमारे टेलीफोन है टेलीग्राम है उसके बाद रेलवे लाइन है इन सभी के काम किये गए थे तो टेलीग्राफ की पहली लाइन कहां से कहां बिचाई गई थी ऑप्शन दिये गए है कलकत्ता से आगरा आगरा से जैपुर दिली से शिमला कलकत्ता से तो option A जिन्होंने भी आंसर दिया है कॉलकत्ता से आगरा जो है वो इसका क्या रहेगा राइट आंसर रहेगा तो पचासमा कोशन आपके पास आ गया है भारत का पहला भारती गवर्नर जर्नल कौन सा था जल्दी से अपना आंसर यहां पर कोमेंट करें भारत का पहला भारती गवर्नर जर्नल कौन सा था राजगोपालाचारी राजेंदर परशाद या एस राधाक्रिशन तो इसका क्या राइट आंसर रहेगा option B ज्यादा कंफ्यूजिंग कोशन नहीं है क्योंकि यह सभी जो हैं राजेंदर परशाद और राधाक्रिशन यह राष्ठ पती परधान जर्नल रहेते तो option B जिन्होंने भी जो भी student हमारे साथ जुड़े हैं option B जो है वो इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा एक वार वीडियो को लाइक आप जरूर कर दें क्यूंकि हमें भी motivation उसी से ही यहां पर मिलती है स्वतंतर भारत का पहला गवर्नर जर्नल कौन था यह ब भारत का पहला भारती गवर्नर जर्नल कौन था तो सी राज को पाला चारी यहां पर बोला गया है सुतंतर भारत का तो एक ही बाड़ यहां पर आड़ किया गया है सुतंतर भारत इसी चीज़ से आपका क्या हो जाएगा पूरा का पूरा option जो है वो क्या answer आपका चेंज हो तो सुतंतर भारत के सुतंतर भारत के सुतंतर भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे यहां पर जब बात की जा रही है तो सुतंतर भारत का पहला यानि की पूरे इंडिया की बात की जा रही है ना कि एक ऐसे परसन की जो इंडियन है यहां पर जो पहला गवर्नर था वो कौन कुम था ? Lard Mount Bentain जैसे कि मैं इस Q Понjgan को समझाने के लिए आपको बताता हूं जैसे कि अगर मैं RBI की बात करता हूं ठीक है अब ₤ गवर्णर की बात करता हूं कि पहला गवर्णर को था तो पहला समित कौन था ठीड यदा ओस बोन समित लेकिन गवर्नर कौन था आप एक बार चेक करने तो मेरा समझाने का मेन मोटीव क्या है कि आर्बियाई का जो गवर्नर था वो पहले नंबर पे कौन से थे सर और ओस्वोंड समीथ लेकिन जब भारती की बात की गई तो उसके लिए आप कांसर क्या हो जाएगा चेंज हो जाएगा त बार और उसके बाद गवर्नर आया राज को पाला चारी जो की दूसरे नंबर के गवर्नर थे लेकिन indoors, अगर में भारत के भारती परसन की बात करों तो उसमें वो पहले नंबर के गवर्नर थे चीप आपको कोुशन समय में जब आयी है Mission C जिनका है वो बилकुल सही आंसर ह उनका अगला प्रशन भारत का अंतिम गवर्नर जर्नल कौन था इस टॉपिक को एक वार बिलकुल ध्यान से आप बुक से जो है वो अंडरस्टेंड करें क्यूंकि यहां पर छोटी से भी आपकी गलती जो है वो पूरा आपका एक कोशन गलत करवा सकती है सुतंतर भारत का अंतिम गवर्नर जर्नल कौन था यह आप से पूछा गया है और इसके बाद यह पोस्ट ही क्या कर दी गई खतम कर दी गई यह पोस्ट ही नहीं रखी गई तो पहले भी यही थे और अंतिम भी यही थो तो इसलिए जो है को सी राजगोपालाचारी ओप्शन स इसका राइड आंसर यहां पर रहेगा 21 जून उनिस और तालिस से लेके 26 जनवरी 1950 तक हिनों ने जो है वो यह पोस्ट संभाली थी भारत के पहले और अंतिम गवर्नर जर्नल बने थे अगला कोशन है राम कृशन मिशन की स्थापना किसके द्वारा की गई यह कोशन भी अगला प्राशन है अंग्रेजों ने भारत में अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम कर दिया कब श्को इसका माध्यम बना कब गया तो 1835 में option C क्या रहेगा इस question का right answer है रहेगा और भारत में अंग्रेजी को अंग्रेजी को सिक्षा का माधिम बनाने के लिए जो है वो लौड मिकाले का एक महतपूरण योगदान है रहा था अगला question है अलीगड़ अंदोलन का संस्थापक कौन था important question है ये अलीगड़ अंदोलन का संस्थापक कौन था सर अगा खां मुलाना अफ्ताव घुसान अगला है मुलाना शिबली या फिर सेद एहमद खां क्या इसका right answer रहेगा तो अलीगड़ अंदोलन का संस्थापक कौन था सर सेद एहमद खां option D जिन्होंने भी answer किया है वो बि प्रात्ना समाज का संस्थापक कौन था जल्दी से अपना answer यहां पर आप comment करें प्रात्ना समाज रामकृषन परमहंस स्वामी विवेकनंद आत्मा राम पंडूरंग या फिर दयानंद सरस्वती तो जब भी हम स्कूल में जाते हैं तो क्या करते हैं प्रात्ना करते हैं मोर राइड आंसर रहेगा अगला प्रशन राजा राम मोहन रहे ने किसके विरुद एक एतिहासिक अंदोलन का आयोजन किया था जादी प्रथा सती प्रथा समाज में महिलाओं की अपमान जनक स्थिती बियर्थ के धार्मिक अनुस्ठालों का पालन तो किसके द्वारा ही किया किया जाथा ऑप्शन उप्षेज़ आंसर रहेगा अगला प्रेशन बार और और आफ िंडीपेंडेंटेंस नाम कि किस द्वोरा लिखे इंडीएप्षिटेंडेंश ये लुक्री सह किrey रहेगा और बिल्कुल सही画े रहेगा आगला प्रशन नारों से related आपका प्रशन रहेगा किसने कहा था स्वाद का बास्तिविक्स्तान जिवा नहीं बलकि मन है यानि कि स्वाद लेने के लिए जिवा नहीं होनी चाहिए बलकि मन होना चाहिए अगर मन अच्छा है तो सब कुछ अच्छा है किसने कहा था अर्बिंद घोश महात्मा गांद महात्मा गांधी जी तो option B क्या रहेगा इस question का right answer रहेगा अगला प्रशन है ये विचार किसने कहा था साधन ही उदेश्यों को औचित्य बनाते हैं किसके दौरा ये कहा गया है साधन ही उदेश्यों का औचित्य बनाते हैं कोटिल्य राजराम राय स्वामी दयानंद सर्श्वती या फिर महात्मा गांधी तो इसका भी राइट आंसर क्या रहेगा option D महात्मा गांधी इस question का भी राइट आंसर रहेगा तो लास्ट के हमारे 40 कोशन बचे हैं अगला कोशन जल्दी से 61 कोशन हमारा रहेगा किसने कहा थ सत्य पर्मतत्य था स्वामि के द्वारा कहा गया स्वामि विवेकनन्द करांध के नाटे तका उसके बाद है राधाक रिशन तो ये हैं सेंटेंस के और औहटे जासत्यसाru इसके दो मुखे पहलू थे इसलिए This question का भी राइट आंसर है रहेगा गांधी जी का मूल मंत्र ही क्या था सत्य और हिंसा इसके लिए option C इसका right answer रहेगा अगला 62 question भारती विसमारक के रूप में किसे कहा जाता है किसे जाना जाता है सरदार बल्ल भाई पटेल सुभाष चंद्र बोस भगत सिंग या फिर बाल गंगा धर तिलक जल्दी से answer अपना comment करें भारती विसमारक के रूप में हम किसे जानते हैं तो जिन्होंने भी answer बल्ल भाई पटेल यहां पर दिया है सरदार बल्ल भाई पटेल option A उनका answer बिलकुल सही है आप जीके की sheet के उपर जो है वो अपने answer यहां पर लिखते चलें कौन-कौन से आपके question गलत क्योंकि यह आपकी एक hit and trial की बात होती है यहां पर जादा आपको सोचना नहीं है जो चीज आपके direct दिमाग में hit है उसका आपको answer बताना है और check करना है कि 100 में से आपकी त्यारी कितनी है क्योंकि आपको कोई न कोई exam तो दे नहीं है एक particular exam के लिए आपका जीके नहीं है multiple exam के लिए आपका जीके रहता है इसलिए आप शीट आप जरूर लगाएं उसमें आपना score आप जरूर चेक करें क्या इसका right answer रहेगा भारती आय सोरी भारत में रास्ट्री आय का आंकलन सबसे पहले किस ने किया था तो कौन सा right answer रहेगा इसका सबसे पहले किया था दादा भाई ना रोजी के द्वारा option B जो उन्होंने answer किया वो विल्कुल सही answer उनका रहेगा अगला प्रशन है ब्रिटिश शंसद का सदस्य बनने वाला पहला भारती कौन सा था तो ब्रिटिश संसद में भारत के द्वारा एक सदस्य जो है वो बना था और पहला भारती वो कौन सा था वंकिम जंदर चतर जी डवलीयू सी बैनेर जी दाधा भाई नरोजी या फिर इन में से कोई नहीं तो वह कौन से थे पहले भारती जो British संसद के सदस्य बने थे उनका नाम था दाधा भाई नरोजी जो है वो उन्होंने सबसे पहले राश्टर आय का भी आंकलन किया था और उसके बाद उन्होंने British संसद में as a member में उन्होंने भाग लिया था अगला कोशन है भारत से ब्रिटेन की और संपत्ति के अभहन यानि कि ड्रेन ऑफ बैर्थ का सिध्धांत किस ने प्रतिपादित किया था इस question का आप answer करें कि right answer इसका रहेगा तो भारत से ब्रिटेन की और ठीक है जी तो यह किसके द्वारा किया था अब इसका मतलब क्या है यह सिध्धांत किसके द्वारा किया गया था देखिए यह सिध्धांत क्या है इस सिध्धांत का मतलब है कि आपने सीखा भारत से और उसक लेकिन और इंडिया कि मैं करते हैं इंडिया िडिया में बात में कहां चले जाते हैं किसी अनदर कंट्री में चले जाते हैं दुबई में चले गए कुबेट में चले गए करने तो हम नोकरी जाते हैं लेकिन टैलेंट स्किल कहां से सीखा लेकिन वह टैलेंट और स्किल किस देश को हमने दे दिया किस देश के लिए यूज करें अनद प्रस्थित किया गया था दादा भाई नरोजी के द्वारा ओप्शन भी इसका भी राइट आंसर रहेगा अगला प्रेशन महत्मा गांधी को कहा गया था अर्ध नंगन फकीर ये किस ने कहा था बिस्टल चर्चल ने लौड मांट बेटन लौड बेवल लौड लिन थिगो तो किस के द्वारा ये कहा गया था इंपोर्टेंट कोईशन है अर्ध नंगन फकीर जो है ये कहा गया था बिस्टल चर्चल क अगला प्रशन करेंगे या मरेंगे गांधी जी ने राष्ट को ये मंत्र किस जन अंदोलन पर ये दिया था करो या मरो का नारा जो है वो एक महत्मा गांधी जी ने एक नारा दिया था लेकिन ये किस अंदोलन में दिया था और ये अंदोल्न कौनसा था ये अंदोलन था भारत छोड़ो अंदोलन 어떠ी ाठी हны दिया किसके दव्से kraxh अभी मैंने आपको बता दिया किसने आपको अभी में आपको बता दिया गस्ने। क्योंशन हमारा रहेगा इंकलाव जिन्दाबाद का नारा किसके दौरा दिया गया चंदर-शेकर, आजाद-सुभास, चंदरबोस, भगत-शिंघ तो किसके दौरा ये दिया गया था? आंसर आप अपना कोमेंट करें इंकलाव जिन्दावाद का नारा किस ने दिया था चंदर शेकर आजाद सुभाज चंदर बोस भगत सिंग या फिर इकबाल इंकलाव जिन्दावाद का नारा दिया गया था भगत सिंग के दौरा ऑप्शन C, राइट अंसर इसका रहेगा अगला प्रेशन बेदों की और बापीस किसके द्वारा यह नारादिया गया था आपको ध्यान में का नारा किसे द्लीया गया था स्वामी दैनांद द्लोट यह भारती अंसर रहाँ रहे गा ब्हारती का जनक किसे कहा जाता है जल्दी से इसका अंसर आप करें भारती अशांती का जनक किसे कहा जाता है तो यह जो है वो किसे कहा जाता है लाला लाजपत्राय अर्विंद घोष विपिन चंद्रपालिया फिर बाल गंगा धरतिलग तो ऑप्शन डी इसका राइट अंसर रहेगा भारतिय शांती का जैनक किसे कहते हैं बाल गंगा धरतिलग को कहा जाता है अगला प्रशन फ्रेंट्रिय गांधी के पद से कौन समंदित यानि कि फ्रेंट्रिय फ्रेंटियर गांधी के नाम से हम किसे जानते हैं मोहंदास करमचंद गांधी को अब्दुल-बली खांग को अब्दुल-गफार खांग या फिर लाजा लाजपत्राय इंपोर्टेंट कोशन है यह और आपको ध्यान में रखना है फ्रेंटियर गांधी को सिमात गांधी के नाम से भी जाना जाता है और सिमात गांधी किसे कहते हैं यह कहते हैं खान अब्दुल-गफार खांग को यह किसलिए कहा जाता है क्योंकि उन्होंने सब इन्हें अबग्या अंदोलन के दोरान यह जो है वो इन्होंने एक स्क्र अपनी भूमी का निभाई थी उस अंदोलन में इसलिए उन्हें फ्रेंटियर गांधी या फिर सिमात गांधी के नाम से जाना जाता है और 1987 में 1987 में जो है वो इनको भारत रतन से भी सम्मानेत किया जा जुका था अगला प्रशन है सिमात गांधी किसका अपनाम था तो अभी म यंग इंडिया और हरीजन का संपाद कौन था तो यंग इंडिया और हरीजन दो एक पत्रिकाएं जो हैं वहां पर निकलती थी मैग जीन ये किसके द्वारा संपादित की जाती थी तो क्या इसका राइट अंसर रहेगा नहरू अंबेदकर महात्मा गांधी या फिर सुभा द्वारा किया गया था तो नील दरपन एक जो है वो एक ओपनियास था यह जो है दीन बंधू मित्र के द्वारा लिखी गई थी और इसका इंगलिश में अनुबाद मधू सूधन दत ने किया था यानि कि ऑप्शन बी जो है वो इसकोशन का राइट अंसर रहेगा थोड़ मैंने आपको बता दिया थोड़ा सा आप माइंड में चीज़ों को ध्यान में रखें क्योंकि जो चीज अभी मैंने बताई है कई वार कोशन दो तीन कोशन ऐसे हमने रिपीट किये हैं कि उनका अगला कोशन जो है वो उसी पिछले कोशन से ही रिलेट करता है तो अभी मैंन प्रविति ना लॉड इर्विन सुभाष चंद्र बोश या फिर डॉक्टर भीमराव अम्बेदकर तो किसके बीच में जो है यह समझोता हुआ था पूर्णा समझोता किसकी बीच में हुआ था आपको ध्यानमें रखना है पूर्णा समझोता 1932 में हुआ था और यहाँ पर यहाँ पर जो है वो गांधी जी ने हस्ताक्षर नहीं किये थे बलकि जो है वो गांधी जी ने अपने जुस हयोगी थे उनके हस्ताक्षर यहाँ पर करवाए गे थे 24 सितंबर 1932 को इस समझोते में जो है वो दोनों तरफ से हस्ताक्षत किये गे एक थे महात्मा गांधी और दूसरे कौन थे dr. बियार अंबेदकर तो यहाँ पर यह जाती से समंधित जो है वो एक समझोता हुआ था पूरा समझोता यहाँ पर विभिन बर्गों के लिए जो है वो निरवाचन का समझोता यहाँ पर किया गया था समाने बरक था दलित बरक जिसमें सीटों को अरक्षित करने की विवर्स्ता की गई थी तो वी आर अंबेदकर ऑप्शन डी राइट आंसर रहेगा अगला प्रशन भारती राश्ट्री कॉंग्रेस का पहला अंग्रेज अध्यक्ष कौन था यहां पर ध्यान दें पहला अंग्रेज अध्यक्ष की बात भारती राश्ट्री कॉंग्रेस का पहला अंग्रेज अध्यक्ष कोन था जोर्ज यूले बिल्यम या फिर हिव म्या फिर हें पर हैंग्रेज अध्यक्ष की बात यह अगला आंसर रहेगा अगला प्रशन फरबरी 1928 में भारत आने वाले साइमन कमिशन का बहिशकार किया गया था क्यों किया गया था क्योंकि उसके सभी सदस से अंग्रेज थे उस समय अनेक राष्ट पाती नेदा जो थे वो बंदी थे उसके बाद है उनका अध्यक्स सर जोन साइमन क कमिशन का बहिशकार किया गया था क्योंकि क्यों किया गया था क्योंकि उसके सभी सदस्य कौन थे अंग्रेज थे कौन से सदस्य थे अंग्रेज थे इसलिए उसका बहिश्कार किया गया था अगला प्रशन है भारत सेबक समाज की स्थापना किस ने की थी बाल गंगा धर्तिल्क गुपाल कृशन गोखले सुरेंदर नाथ पेनर जी दादा भाई नरोजी किसके द्वारा ही की गई थी भारत सेबक समाज की स्थापना किस ने की थी भाल गंग अधर तिल्क गुपाल कृष्ण गोखले सुरेंदरनाथ पेनर जी दादा भाई नारोजी दादा भाई नारोजी किसके दौरा यह की गई थी तो option B गुपाल कृष्ण गोखले जो है इसका right answer रहेगा option B बिल्कुल सही answer यहाँ पर रहेगा भारत सेबक समाज इसकी स्थापन जो है वो गुपाल कृष्ण गोखले ने पुने महरास्ट में 12 जून 1905 में की थी कई बार question में पूछ लिया जाता है और इसको जो है भारत सेबक समाज इसको जो है वो English में क्या कहा जाता है servants of India society servants of India society के नाम से भी इसको जानते हैं तो अगला प्रशन है देखी फिर से question हमारा repeat हुआ servants of India society के संस्थापक कौन थे अभी मैंने आपको यहां पर बताया गोपाल कृष्ण गोखले यानि की option A जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा 1905 में जो है इस society की स्थापना की गई थी अगला प्रशन है निमन में से कौन सा ब्यक्ति इटली के एकी करण से समंद्र नहीं थ रखता था तो कौन सा था मुसलिनी मुसलिनी option C जो है इस question का क्या रहेगा हमारे पास बिलकुल सही आंसर रहेगा अगला प्रशन हमारे पास question number 84 दूति अभिश्व यूद के दौरान जापान के किन शहरों में परमानू बंब गिराए गये तो आपको question आना ही चाहिए इसम हिरोशिमा पर 6 अगस्त 1945 में बंब गिराए गया था और ये उसके बाद नागा शाकी में 9 अगस्त 1945 को USA के द्वारा जो है वो परमानू बंब गिराए गये थे और ये दोनों शहर हिरोशिमा और नागा साकी ये कहां पर पढ़ते हैं जापान में पढ़ते हैं और किस तो काफी जादा कोशन बनते हैं तो आप देख सकते हिरोशिमा और नागा साकी कहां पर है जापान में दूसरा कोशन किस बिश्वयेत में ये बंब गिरा गए गये थे तो यूए देट में फैंके गए तो 6 अगस 1945 को हिरोशिमा में और उसके तीन दिन बाद 9 अगस 1945 में प अग्ला क्रश्शन किस दौर्ह शहंबτοं से हमारे इसी कोशन से हमारे बन के निकल अगला ख़श भारत में-स तरहां भारत में कितने स्थपड़ों वह रूप से अदालतेंगे। सबसे जोटी है हमारी जिला उसके बाद है हमारी स्टेट हाई कोट और उसके बाद आता है हमारे पास सुप्रीम कोट तो मुखे लुप से तीन अदालते मानी जाती है और उससे नीचे के अगर बात करें सबसे पहले केस जो है वो पंचायत में जाता है उसके बाद SDM court में जाता है, फिर SDM court से सबसे पहले जो अदालत हमारी चलती है, district court उसके बाद state court जिसको हम high court कहते हैं और उसके बाद 30 से नंबर पर आता है हमारे पास है, supreme court, तो option B इसका right answer रहेगा, अगला 86th question है, कौन सा अनुछे निरवाचन आयोग से समध रखता है, या निरवाचन आयोग से समंधित कौन सा अर्टिकल है, 324 अनुछेद 324 आर्टिकल, 326 जो है वो हमारा किस से रिलेट करता है, election commission निरवाचन आयोग से समंधर रखता है, अगला प्रशन 87th, मुखे चुनाव आयोगत का कारेकाल कितने समय का होता है, 5, 6, 5, 6 साल, 5 साल या 60 साल की उमर तक 6 साल या 65 साल की उमर तक कौन सा इसका राइट अंसर रहेगा, अच्छा प्रशन आपके पास दिया गया है, तो देखिए आपको बोला गया है, कि मुखे चुनाव अयोगत का कारेकाल कितने समय का होता है, तो वो तो होता है 6 साल का, यह आपको बताना चाहिए, तो 6 साल वाला ऑप्शन कौन सा है, वी और डी, अब उसके बाद उसमें उमर 60 साल की नहीं है, उसमें उमर कितने की है, 65 साल की, इसलिए प्रफर किसको करेंगे, ऑप्शन डी को हम यहाँ पर प्रफर करेंगे, तो जिन्होंने भी आंसर ऑप्शन डी दिया है, उनका क्या है बेलकुल सही आंसर यहां पर रहेगा अगला प्रेशन है भारत के प्रत्थम मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन थे तो पहले एलेक्शन कमिशन हमारे कौन से रहे थे जल्दी से अपना आंसर कॉमेंट करें कौन से रहे थे के वी सुंदरम सुकुमार से नजीवी मालवंकर या फिर स्वामी नाथन तो क्या इसका राइट अंसर रहेगा वीजेपथ एजूकेशन हमेशा आपकी एक्जाम की त्यारी के लिए आगे खड़ा रहता है और यह हमारे वन लाइनर नोट्स में भी आपको यह कोश्चन पहले ही पेज में आपको देखने को मिला होगा अग वारे विजेपथ एजूकेशन की नोट्स अगर उसके पास रहे हैं स्वान लाइनर फों में जिसमें भारतिय मैंन से रेलेक्टे मैं प्रसिद्श गजर्वाशन अंसर और नियुक्त है अगला प्रशन भारत के पहले चुनाब आयुक्त कौन थे तो पहले चुनाब आयुक्त कौन थे अभी मैंने आपको बताया डॉक्टर सू कुमार सेन, option D, right answer, अगला question, question number 90, संबेधानिक राजसी का मतलब क्या होता है, राजय के द्वारा शक्तियों का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि राजय क्या करता है, जब वो किसी पद पर होता है, तो संबीधान के द्वारा जो उसको शक्तियां प्रापत हैं, उनका वो प्रयोग करता है, तो कौन सा option होगा, option D, संबीधान द्वारा प्रापत शक्ति के अनुसार राजा के द्वारा शक्तियों का प्रयोग किया जाता है Option D इस question का right answer रहेगा अगला question है question number 91 राजयपाल को पद की सपत किस के द्वारा दिलाई जाती है राजयपाल जो हमारा state का governor होता है उसको शपत कौन दिलाता है उच्च न्याले के मुख्य न्याइधीर राश्ट्रपती विधान सबा के अध्याक्ष या फिर भारत के मुख्य न्याइधीर most important question आपके लिए रहेगा कौन उनको जो है वो शपत दिलाता है तो उनको शपत जो है वो किसके द्वारा दिलाई जाती है उच्च न्याले के मुख्य न्याइधीर के द्वारा उनको शपत दिलाई जाती है आपको ध्यान में रखना है इनको जो है ये राश्ट्रपती के द्वारा किये जाते हैं लेकिन इनको जो इनको जो शप्त है वह रास्टपती के दौरा नहीं दी जाती है जो उच्छ नया लेकर जो हाई कोड के जो मेन जज होते हैं मुख्य नयाधीश होते हैं उनके द्वारन को शप्त दिलाई जाती तो ऑप्शन का राइट आंसर रहेगा अगला प्रशन नमिल लिखित में से किसने किसी भारती राजे में मुख्य मंत्री के रूप में सबसे लंबी सेबा की है इंपोर्टेंट कोईश अबीर भदर सिंग थे वह लगा अच्छे बार जो हैं वह माचल के मुख्य मंत्री रहे हैं लेकिन यह कोशन ऑप्शन के उपर डिपेंड करता है इसमें आपको बोला गया कि इन में से इन ऑप्शन में से कौन से राज्य में एक मुख्य मंत्री थे जिन्होंने सबसे लंब सबसे लंबी सेवा निस सो सततर से लेके 2000 तक यह मुख्य मंत्री वहां के रहे थे अगला प्रशन है आपके पास भारत में किस राज्य में पहली राज्य में महिला मुख्य मंत्री कभी नहीं बनी इन चार राज्यों की बात की जारी ऑप्शन के कोडिंग तमिल नाडू, राजिस्थान, उत्तरपरदेश या महारास्ट इनकी मुख्य मंत्री जो है बुक कभी भी कोई महिला नहीं बनी है यह आपको बताना है तो अगर मैं सबसे पहले तमिल नाडू की बात करूं तो तमिल नाड इस्थान की भी एक महिला मुख्य मंत्री रह चुकी है बसुंधरा राजे इनका नाम भी आपने सुना होगा उसके आद उत्तरपरदेश की अगर मैं बात करूं तो माया बती काफी परसित नाम है और सुचेता क्रिपलानी जो की पहली मुख्य मंत्री थी यूपी की महिला म तक महिला मंथर्य महारास्तर की महला मंत्री नहीं अगला कोशन है। निमलखित में से कौन भारत की सी राजे काonden इन इन कि रॉकित बताना है तो तो क्या इसका राइट अंसर रहेगगा तो इसका राइट अंसर क्या हैapon बी तरुन गोगोई इसका राइट आंसर रहेगा अपना एक वार कोमेंट करें कि तरुन गोगोई कि सराज्य के मुख्य मंतरी बने हैं एक वार इंटरनेट से भी आप इसकी हल्प जो हैं वो ले सकते हैं क्योंकि कहीं नहीं से जब आप कोश्च पर तो वह चीज़ आपके मा पंचाइती राज के साथ है जुड़ा है तो option A क्या हो जाएगा हमारा इस question का right answer रहेगा अगला प्रशन है पंचाइती राज को कि संसोधन ने संस्थापित किया था तो यह भी मैंने आपको बता दिया 73 जो है वो पंचाइती राज से जुड़ा है तो option C जन्होंने भी आं संस्थानिक किस के साथ जुड़ी है तो यह जुड़ी है 74 से option B इस question का right answer रहेगा 98 question भारत में पंचाइती राज परणाली संभीधान के किस अनुछेद के निर्तेश के अंतरगात शुरू हुई थी कौन से आर्टिकल के द्वारा जो है वो यह शुरू की गई थी 32, 40, 45 और 51 किसमें जो है वो यह हमारा पंचाइती राज सिस्टम जो है वो आता है और्टिकल ओर्गेनाइजेशन ऑफ बिलेज पंचाइद आर्टिकल 40 यह हमें बताता है तो option B जो है वो हमारे पास इसकार बिल्कुरू राइट आंसर रहेगा बीएड एंट रांस के लिए आपका इ 99 सेकंड लास्ट कोशन आज की इस क्लास का भारती संभीधान में कौन सा अनुछेद राज सरकारों को ग्राम पंचाइतों के गठन का निर्देश देता है क्या इसका राइट आंसर रहेगा तो अभी मैंने आपको बता दिया और्गेनाइजेशन ऑफ विलेज पंचाइत य महिलाओं के स्षक्तिकरण के लिए रास्ट्रिय नीती किस वर्ष में अपनाई गयी थी किस वर्ष अपनाई गयी थी और आज की सक्लास का अंतिम प्रशण बहरत में सूचना का अधिकार सूचना का अधिकार का मतलब है Right To Information जब हम RTI देते हैं क्या देते हैं आर टी आई देते हैं right to information ये कब शुरू किया गया था भारत में किस दिन ये शुरू किया गया था 15 गस्त 2005, 15 मार्च 2005, 15 जून 2005 या फिर 15 जुलाई 2005 क्या इसका right answer रहेगा भारत में सूचना का अधिकार अधिनियम जो है वो 2005 में 15 जून को जो है वो शुरू किया गया थे यानि की आर्ट याई कब लौंच की गई थी 15 जून 2005 में लौंच की गई थी तो आई होप अभी तक जो आपके टॉप 100 कोईशन आपको कराए हैं उनमें से लगबग 80 से जादा कोईशन जो है वो आपके बिलकुल सही है जिन भी student के यहाँ पर answer सही है वो अपना एक वार score य जोई किया अपना एक बार आपने जी के टेस्ट किया अगली बार फिर से इसी परकार की classes के साथ मैं आपसे जुड़ूंगा तब तक के लिए जय हिंद जय भारत